So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, अभी हम लोग आए हैं एक कंप्लेन पे और यहाँ जिस कंप्लेन पे हम लोग आए हुए हैं यहाँ पे कस्टमर को दो सेटअप बॉक्स की रिक्वायरमेंट है, यानी कि इनके पास दो टीवी है और दोनों में इनका जो है लाइव चैनल देखना है। तो मैंने रिसेंट में भी एक वीडियो भी अपलोड किया था कि अगर आपके पास दो टीवी है, अगर एक टीवी स्मार्ट है तो उसमें आप बिना सेटअप बॉक्स के भी इसके जो सारे लाइव चैनल है उसे आप देख सकते हैं। मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, बट अभी हम जिस कंप्लेन पे आए हैं यहाँ पे कस्टमर का कहना है कि मुझे दो सेटअप बॉक्स चाहिए, दो टीवी में देखना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि एक सेटअप बॉक्स के साथ आप दो टीवी में भी इसके जो सारे ओटीटी सब्सक्रिप्शन एंड जो लाइव चैनल है उसे आप देख सकते हैं और किस प्रकार से देख सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा यहाँ पे लाइव चला करके। सो रिसेंट में मैंने एक वीडियो अपलोड भी किया था जिसपे भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारा एक टीवी में नहीं चल पा रहा है, सेकेंड वाला टीवी में जिसमें सेटअप बॉक्स है उसमें चल पा रहा है, बट सेकेंड वाला जो टीवी है उसमें सारा ओटीटी सब्सक्रिप्शन नहीं चल पा रहा, लाइव चैनल नहीं चल पा रहा। सो दोस्तों, मैं अभी आपको इसका जो लाइव एग्जाम्पल है उसे मैं दिखाने वाला हूँ, यहाँ पे सारा कुछ प्ले करके एंड सारा कुछ चला करके दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप इसे सेकेंड टीवी में चला सकते हैं। सो बने
सो ये है हमारा jio टीवी का होम स्क्रीन और इसमें हमारा jio का सेटअप बॉक्स लगा हुआ है। और सबसे पहले यहाँ पे jio टीवी प्लस में यहाँ पे जो इसके चैनल्स वगैरह है उसे देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से इसमें सारे चैनल जो रहते हैं जो कि सेटअप बॉक्स के साथ दिया जाता है। सो ये है इसके सारे चैनल जो कि यहाँ पे लाइव चल रहे हैं। इसमें हमारा jio का सेटअप बॉक्स लगा हुआ है और इसमें सारे चैनल जो भी है लाइव चल रहे हैं। एंड ये रहा हमारा jio का सेटअप बॉक्स, फोर के सेटअप बॉक्स जिसके साथ यहाँ पे ये लगा हुआ है। एंड इसमें जो इसके सारे चैनल है इसी के थ्रू अभी चल रहे हैं इस वाले टीवी में। और ये जो टीवी है ये इनका स्मार्ट टीवी है। और इधर जो हमारा jio airfiber का जो होम गेटवे है यहाँ पे लगा हुआ है। एंड यहाँ पे जो हमारा राउटर है ये यहाँ पे एक्टिवेट है पहले से ही। और अभी हम लोग यहाँ पे कंप्लेन पे आए हुए थे। सो इधर जो इनका सारा चैनल है अभी चल रहा है दोस्तों। इनका जो, जो स्मार्ट टीवी है इसी में लगा हुआ है इनका jio टीवी का सेटअप बॉक्स और इसमें सारा कुछ इनका चल रहा है। ये हमारा सेटअप बॉक्स है। और सबसे पहले ये जो सेटअप बॉक्स है इसे भी हम लोग यहाँ पे ऑफ कर लेते हैं। और ऑफ करने के बाद इसका जो टीवी का होम स्क्रीन है यहाँ पे नो कनेक्शन नो कनेक्टेड आ चुका है। और इसमें अब हम लोग चलाने वाले हैं इसके जो सारे चैनल है jio टीवी प्लस इंस्टॉल करके प्ले स्टोर। तो सबसे पहले इसमें जो हमारा प्ले स्टोर है उसे हम लोग यहाँ पे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद इसमें दिखाएंगे कि किस प्रकार से आप Jio TV plus play store से इंस्टॉल कर सकते हैं। सो अगर आपका टीवी एंड्रॉयड है तो उसमें काफ़ी ईजी तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा आपका jio टीवी प्लस। तो सबसे पहले यहाँ पे प्ले स्टोर के हम लोग ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद इसमें जो हमारा jio टीवी प्लस है उसे सर्च करके हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। सो यहाँ पे ये है इसका सर्च बार और यहाँ पे हमको सिर्फ jio टीवी प्लस इतना लिखना है। एंड यहाँ पे हमारा ये आ चुका है jio टीवी प्लस, इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। और इंस्टॉल करने के बाद इसका जो सारा प्रोसेस है वो आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। सो बहुत सारे भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारा सेकेंड टीवी या स्मार्ट है मगर उसमें jio टीवी प्लस इंस्टॉल नहीं हो पा रहा है। सो काफ़ी ईजी है दोस्तों, यहाँ पे जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ आपको सेम इसी तरह से आपको करना है जो भी आपका स्मार्ट टीवी है। एंड यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुका है हमारा jio टीवी प्लस यहाँ पे। और इंस्टॉलिंग में थोड़ा सा टाइम लेता है। सो यहाँ पे सबसे पहले इसे होने देते हैं पूरी तरह से और होने के बाद आगे का क्या प्रोसेस है आज के इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी।
सो, हमारा जो jio टीवी प्लस है ये इंस्टॉल हो चुका है। सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के साथ इसमें जो हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर है उससे आपको लॉगिन करना है। जो भी आप एयर फाइबर कनेक्शन के वक्त जो नंबर दिए थे और उस नंबर को डालने के बाद उस पर एक कोड जाएगा और सिंपली उस कोड को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उस रजिस्टर नंबर पर कोड जाता है, उस कोड को डालने के बाद यहाँ पे सबमिट करना है और सबमिट करने के साथ यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इसका जो होम स्क्रीन है वो आपका खुल जाएगा। जस्ट लाइक सेटअप बॉक्स, जिस तरह से आपका सेटअप बॉक्स में रहता है सेम उसी तरह से आपका होम स्क्रीन यहाँ पे खुल करके आ चुका है। जैसे सेटअप बॉक्स में इंस्टॉल जो भी चैनल्स वगैरह आते हैं सेम उसी तरह से आपका सारा कुछ यहाँ पे शो करने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे भी हम लोग कुछ प्ले करके भी देख लेंगे। एंड इधर है इंटरटेनमेंट एंड यहाँ पे सबसे पहले इसे हम लोग ओपन करके देख लेते हैं कि इसका जो फीचर्स है, इसके जो चैनल्स है किस प्रकार से प्ले हो रहे हैं। सो एंड पिक्चर यहाँ पे हम लोग सबसे पहले ये कर लेते हैं। सो इनका जी फाइव भी इसमें इंस्टॉल नहीं है, इसलिए यहाँ पे इंस्टॉल करने का ऑप्शन मांग रहा है। सो सबसे पहले जी फाइव को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं एंड इंस्टॉल करने के बाद इसे फिर हम लोग प्ले करके देखेंगे कि किस प्रकार से ये सारा कुछ प्ले हो पा रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा जी फाइव है यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है और सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद फिर इसमें जो हमारा रजिस्टर नंबर है उससे इसे भी लॉगिन करना होगा। तो जो भी आपका रजिस्टर नंबर है आपको सिंपली यहाँ पे नंबर डाल करके लॉगिन करना है, उस पर एक कोड जाएगा और कोड को डाल देने के बाद ये आपका सिंपली ये जो जी फाइव है वो लॉगिन हो जाएगा। तो सबसे पहले इधर जो इसके और भी चैनल्स है उसे हम चला करके देख लेते हैं, न्यूज़ वगैरह जो कि यहाँ पे सारे लाइव है। सो लाइव चैनल यहाँ पे भी हम चला करके देख लेते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, जिस तरह से आपका सेटअप बॉक्स में चलाया जा रहा था उसी तरह से आपका इसमें भी चलेगा। सारा कुछ सेम है, सारा फीचर सेम है, कुछ भी इसमें अलग नहीं है। एंड ईजिली यहाँ पे ये प्ले हो रहा है, ये है इसके लाइव चैनल्स। एंड इसे हम लोग दूसरे चैनल्स को भी देख लेते हैं यहाँ पे प्ले करके जो भी इसके चैनल्स है। सो काफ़ी ज़्यादा इजी है, कुछ करना नहीं है दोस्तों, जिस तरह से आपका सेटअप बॉक्स में चलता है उसी तरह से आपका यहाँ भी चलेगा। सो इसको चलाने के लिए आपका जो ये सारे चैनल्स हैं देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इजी तरीके से चल रहा है। लाइव करना है बस, आपको ओके करने के बाद ये सारा कुछ यहाँ पे ईजिली चल रहा है। सो अभी हम इसको बैक करके भी आप लोग को दिखा देते हैं कि इसका जो होम स्क्रीन है, बैक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इसका होम स्क्रीन आएगा। और सिंपली आपको अपना जो jio टीवी प्लस है उसे इंस्टॉल करने के बाद उसे आपको ओके करके चला सकते हैं। सो मैंने यहाँ पे तो ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है और यहाँ पे देखिए इंस्टॉल होने के बाद आपका यहाँ पे सारा ऐप में शो कर रहा है jio टीवी प्लस। इसे बस ओके करना है और ओके करने के बाद इसका जो होम स्क्रीन है बिल्कुल सेटअप बॉक्स में जिस प्रकार से होम स्क्रीन आता है सेम उसी तरह से आएगा, लगेगा कि जैसे सेटअप बॉक्स ही यूज कर रहे हैं। तो सारा कुछ यहाँ सेम है दोस्तों, कुछ करना नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। सो जो भाई लोग को भी दिक्कतें आ रही थी इसे प्ले करने में सेकेंड वाले टीवी में, आप लोग देख लीजिए, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सारा कुछ सेम है। सिर्फ आपको गूगल इसमें जो प्ले स्टोर दिया हुआ है उससे आपको jio टीवी प्लस को लॉगिन करना है और उसे आप इजीली चला पाएंगे। सारा जो ओ टी टी सब्सक्रिप्शन है सारा कुछ सेम ही यहाँ पे शो कर रहा है, कुछ भी अलग नहीं है जिस तरह से आपका सेटअप बॉक्स में शो करता है। सो ये यहाँ पे जो इसके सारे चैनल्स है दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं, काफ़ी इजी तरीके से सारा कुछ सेकेंड टीवी में भी प्ले हो पा रहा है।
एंड जो हमारा इसके जो सेटअप बॉक्स है इसे अभी हम सेकेंड टीवी में ले जा करके इसे भी चला करके दिखाएंगे। ये अभी यहाँ पे बंद है, देख सकते हैं ये बिल्कुल बंद है। और इधर हमारा jio airfiber का जो राउटर है वो लगा हुआ है होम गेटवे। एंड जो इसके सारे चैनल है विदाउट सेटअप बॉक्स जो भी इसके सारे चैनल्स है वो यहाँ पे इजीली चल पा रहे हैं। इधर जो OTT subscription and live सारा कुछ यहाँ पे चल रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके होम स्क्रीन पे। सो ये है इसका काफ़ी इजी प्रोसेस है, jio टीवी प्लस खाली ओके करके इसे देख सकते हैं। सो ये जो सेटअप बॉक्स है इसे अब हम ले जाते हैं दूसरे टीवी में, जो कि वो स्मार्ट नहीं है, ये स्मार्ट टीवी था और इसी में इनका सेटअप बॉक्स लगा हुआ था, तो इनका इसमें चल रहा था, दूसरे वाले टीवी में नहीं चल पा रहा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो इनका सेकेंड टीवी है, जो कि ये स्मार्ट टीवी नहीं है, तो इसमें हम लोग इसका सेटअप बॉक्स लगाएंगे। स्मार्ट टीवी में डाउनलोड कर दिए हैं jio टीवी प्लस, वहाँ से वो ईजिली चल रहा है। एंड इसमें हमारा सेटअप बॉक्स लग चुका है। और सेटअप बॉक्स से इस वाले टीवी में हम लोग यहाँ पे देखेंगे इसके जो सारे चैनल्स है, लाइव टीवी, OTT सारा कुछ इसमें हम लोग यहाँ पे भी प्ले करके देख लेते हैं। सो सेटअप बॉक्स के बारे में तो आप सभी लोगों को पता है ही, ये भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। बट ये जो प्ले स्टोर से जो इंस्टॉल करके jio टीवी प्लस चलाना था उसके बारे में बहुत सारे भाई लोग को भी पता नहीं है। तो यहाँ पे देख लीजिए सारा कुछ सेम है, इसमें हमारा सेटअप बॉक्स लगा हुआ है। और जैसा कि पहले आप देखें वो बिना सेटअप बॉक्स भी सारा कुछ इसी तरह से शो हो रहा था उसमें, और इसमें हम सेटअप बॉक्स लगाए हैं और इसमें भी सारा कुछ उसी तरह से शो हो रहा है। ये इसका लाइव चैनल है जो कि यहाँ पे सब चल पा रहे हैं ईजिली। एंड इसका जो म्यूजिक वगैरह है उसे थोड़ा सा देख लेते हैं। सो सेम उसी तरह से चैनल भी आ रहे हैं, उसी तरह से इसके नंबरिंग भी आ रही है। एंड इधर जो इसके चैनल्स है वो काफ़ी ज़्यादा इजी तरीके से चल पा रहे हैं, क्योंकि ये सेटअप बॉक्स इसमें लगा हुआ है। हमारा यहाँ पे jio का जो सेटअप बॉक्स है वो यहाँ पे लगा हुआ है। और ये वाला टीवी जो है इनका, ये स्मार्ट नहीं है, ये नॉर्मल टीवी है, इसमें प्ले स्टोर वगैरह कुछ नहीं दिया हुआ है। सो इसमें हमारा जो सेटअप बॉक्स है इसमें लगा करके इसके चैनल्स को हम यहाँ पे इजीली चला पा रहे हैं। एंड जो इसके OTT subscription है वो भी सारा कुछ यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा ईजी तरीके से यहाँ पे प्ले हो रहे हैं। और इसे सबसे पहले यहाँ पे प्ले करके देख लेते हैं इसके चैनल्स को। सो ये भी यहाँ पे डिज्नी प्लस हॉटस्टार में जो इसके चैनल्स है वो भी यहाँ पे ओपन हो चुके हैं। थोड़ा सा भगा लेते हैं इसे, ऐड वगैरह है यहाँ पे, और भगा करके देख लेते हैं कि यहाँ पे जो सारा कुछ है काफ़ी ईजी तरीके से यहाँ पे प्ले होगा अभी। सो यहाँ पे इसे भगाने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। और ये इसके चैनल्स जो कि यहाँ पे चल रहे हैं OTT subscription में काफ़ी इजी तरीके से। सो भाइयों आप लोग भी कर सकते हैं इस चीज़ को, काफ़ी ज़्यादा इजी है। बस जो हम प्रोसेस आपको फर्स्ट में दिखाएं आपको सेम वही प्रोसेस करना है। आपका जो स्मार्ट टीवी है उसमें आपका गूगल स्टोर से उसे डाउनलोड कर लेना है दोस्तों।
सो फाइनली इनका जो दोनों टीवी है उसमें जो इनके सारे OTT subscription and जो लाइव चैनल है वो सारा कुछ इजीली प्ले हो पा रहा है। सो ये जो टीवी आप देख रहे हैं इसमें सेटअप बॉक्स को अभी हटा दिया गया है। पहले इसी टीवी में सेटअप बॉक्स इनका लगा हुआ था, बट अभी सेटअप बॉक्स को दूसरे वाले टीवी में लगा दिया गया है। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको दिखा भी देता हूँ। सो इधर ये रहा इसका रिमोट। और रिमोट के थ्रू मैं यहाँ पे आपको बैक करके दिखा देता हूँ कि इसमें जो इसके सारे चैनल्स है, यहाँ पे सेटअप बॉक्स नहीं लगा हुआ है, देख सकते हैं इसका जो होम स्क्रीन है कुछ इस प्रकार से शो कर रहा है। सो JioTV+ यहाँ पे यहाँ शो कर रहा है और इसी में जो इनका सारा चैनल है वो यहाँ पे सारा कुछ चल रहा है। सो अगर आपके पास भी दो टीवी है और आपको इसकी रिक्वायरमेंट है, दो सेटअप बॉक्स की रिक्वायरमेंट है, तो इसमें अगर आपका एक टीवी स्मार्ट है तो स्मार्ट टीवी में आप JioTV+ इंस्टॉल करके इसके जो सारे लाइव चैनल एंड ओटीटी है उसे इजीली देख पाएंगे। एंड दूसरे टीवी में अगर आपका वो नॉर्मल टीवी है तो उसमें आप सेटअप बॉक्स लगा करके और उसमें भी सारे चैनल्स को देख सकते हैं। तो जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के रिलेटेड वीडियो आपको आगे मिलती रहे। सो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।